इंस्टॉलेशन की तरफ चलते हैं। अब किस तरीके से कौन-कौन सी चीज़ें हमने इंस्टॉल करनी है machine learning के इस लेक्चर के आगे जितने भी लेक्चर्स होंगे उनके अंदर। मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ। सबसे पहले हम विजुअल स्टूडियो कोड पे जाते हैं। कोड मैं ओपन करता हूँ यहाँ से, ये मेरे पास ओपन हो गया। आपने देखा होगा कि ये हमारी गिटहब की रेपोजिटरी है जो मैं रोज़ाना की बेस पे, अ, फेच कर रहा हूँ। सारे के सारे कोड इस लेक्चर के बाद जितने भी होंगे वो सारे आपको मिलेंगे और हम डॉक्यूमेंट करते जाएंगे हर एक चीज़ को। तो हमारा जो सातवां चैप्टर है zero seven is machine, machine underscore learning, ये मशीन, machine learning का फोल्डर, इसके अंदर zero one underscore installation dot I P Y N B, installation का मैंने I P Y N B बना दी है। इसके अंदर मैं आपको बताता जाऊंगा कि कैसे आपने कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो इंस्टॉल करनी है। ठीक हो गया। अब ये जो फाइल है ये आपको मिल जाएगी, don't worry about that. हमने क्या करना है, सबसे पहला काम, मैं यहाँ पे स्टेप लिखता हूँ कि हमने किस तरीके से इंस्टॉलेशन करनी है। सबसे पहला काम हमारा होगा, हमने यहाँ पे create a new conda environment, conda environment नया बनाना है। ठीक है, स्टेप वन हमारा होगा। स्टेप्स मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, स्टेप्स, स्टेप्स के अंदर one dash one dot create a new conda environment. इसका नाम मैं यूजुअली रखता हूँ python underscore M L, python underscore M L में ज़्यादातर इसका रखता हूँ। ठीक है, तो इस नेम के साथ अगर आप बना लेंगे तो आपको आसानी हो जाएगी। ठीक हो गया। Then install the following packages. सबसे पहले तो ऑब्वियसली आपने python इंस्टॉल करना है, फिर आपने क्या करना है उसके अंदर pandas, numpy, matplotlib, seaborn, फिर इसके बाद आप करेंगे जनाब साइपाई भी हम करेंगे और साइकिट लर्न करेंगे इसके अंदर इंस्टॉल, एंड then हमारे पास होगा जनाब साइकिट लर्न हो गया। इसके बाद जुपिटर भी आप इसके अंदर इंस्टॉल कर लेंगे क्योंकि अक्सर औकात आपके पास जो है जुपिटर भी, भी आप काम कर सकते हैं और I P Y kernel भी इसी के साथ हो जाएगा। Then हम ओपन पाई एक्सेल भी करेंगे क्योंकि एक्सेल की फाइल्स को इंस्टॉल करने के लिए ओपन पाई एक्सेल करना पड़ता है। प्लॉटली हम करेंगे इंस्टॉल। प्लॉटली के बाद हम अगला क्या कर सकते हैं, नहीं टेंसरफ्लो इसके अंदर नहीं करना, तो मैं इसको सिंपली यहाँ तक रखता हूँ। अगर कोई नया मॉड्यूल मेरे पास आ गया सो मैं उसको वहाँ पे इंस्टॉल कर लूँगा। So we have to install all these things. ठीक है, तो इसका बेहतरीन तरीका क्या होता है, आप करेंगे pip install एंड then आप लाइब्रेरीज के नाम लिखेंगे। उससे भी पहले आपने क्या करना है, python को कैसे इंस्टॉल करना है, आप python को कोंडा इंस्टॉल python के थ्रू करेंगे, ठीक है। और ये सारे के सारे स्टेप्स हम अभी देखने वाले हैं, ठीक है। तो ये काम करना है आपने टर्मिनल में, ठीक है। अगर आपके पास कोंडा इंस्टॉल नहीं है तो आप हमारे कोर्स की पहली वीडियो के अंदर जाएं, कोर्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, छः माह का हमारा जो कोर्स है उसका लिंक दिया है, वहाँ पे मैंने बताया मिनी कोंडा या मिनी कोंडा कैसे इंस्टॉल करना है। सो मिनी कोंडा में जाके आप वहाँ से मिनी कोंडा यहाँ से डाउनलोड करेंगे और इसको इंस्टॉल कर लेंगे, ठीक है। और इसके फंक्शंस भी मैंने बताए हैं कि कौन कौन सी चीज़ें आपने यूज़ करनी है, राइट। अब मैं क्या करता हूँ, आपके पास ये टर्मिनल पड़ा हुआ है, इस टर्मिनल में जाते हैं और यहाँ पे मेरे पास जो चल रहा है इस वक्त बैश का टर्मिनल चल रहा है और मैं मेन टर्मिनल के अंदर हूँ। अगर मैं यहाँ पे कोंडा एक्टिवेट करता हूँ तो ये मेरे पास बेस में आ गया, ठीक है। आपके पास अगर बैश टर्मिनल नहीं चल रहा तो आपके पास कमांड प्रॉम्प्ट चल रहा होगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो अगर आपके पास कोई और टर्मिनल चल रहा है तो आप यहाँ से अपनी मर्जी का टर्मिनल चला सकते हैं, कमांड प्रॉम्प्ट या गिट बैश, क्योंकि मैंने गिट को डाउनलोड किया हुआ है जो मैंने आपको स्टार्ट में बताया था, वहाँ से भी आप देख सकते हैं कमांड प्रॉम्प्ट में से भी। अगर कोई नहीं चल रहा तो मिनी कोंडा इंस्टॉल करने के बाद आप यहाँ पे आएँ, आप यहाँ पे मिनी कोंडा या एनाकोंडा प्रॉम्प्ट के ऊपर चले जाएँ तो आप यहाँ से भी इंस्टॉल कर सकते हैं जहाँ पे आपके पास बेस आ रहा होता है। तो ये तीन तरीके हैं, मैंने कौन सा यूज़ करना है, मैं सी एम डी वाला भी कर सकता हूँ, दूसरा भी, but C M D looks better. तो मैं कोंडा डी एक्टिवेट कर लेता हूँ, डी एक्टिवेट, और इसको थोड़ा सा जूम इन करने की मैं कोशिश करता हूँ, तो ये नीचे जूम इन हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, conda create minus N python underscore M L, ये हम environment बनाते हैं और एंटर कर देते हैं। तो अब इसने क्या करना है, कोंडा का environment क्रिएट कर देना है, ठीक है। और ये मेरे पास environment आ जाएगा, तो इसके अंदर फिर हम python इंस्टॉल करके आगे मूव करेंगे। एंटर किया, ये मेरे पास environment बन गया। कोंडा एक्टिवेट, अब करेंगे जी python अंडरस्कोर एम एल को, ये मैंने एक्टिवेट कर लिया, ठीक है। अब मेरे पास यहाँ पे python एम एल एक्टिवेट हो चुका है। अब हम यहाँ पे conda install python is equal to three point eleven मैं करूँगा, सॉरी ये मैं इसको बंद करता हूँ यहाँ से, गलती हो गई थी मेरे से, वही दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है दिल। अच्छा खैर, conda install python is equal to three point eleven मैं इंस्टॉल करता हूँ। रीज़न क्या है, क्योंकि थ्री पॉइंट ट्वेल्व जो है उसके अक्सर औकात जुपिटर नोटबुक नहीं चल रही होती, सो थ्री पॉइंट इलेवन भी आप कर सकते हैं, वरना यहाँ पे जाके आप python में जाएं गूगल पे ऊपर और वहाँ से आप चेक कर सकते हैं कौन सा आपके पास जो python का वर्जन है वो कौन सा इस वक्त रन हो रहा है। इस वीडियो को बनाते वक्त आपके सामने जो python का वर्जन आएगा वो यहाँ पे आ जाएगा।
तो ये वर्जन हमारे पास जो python का इस वक्त चल रहा है दैट इज़ 3.12, ठीक है, 3.12 है। तो मैं वो भी इंस्टॉल कर सकता हूँ, बट यूजुअली 3.11 जो है वो अच्छा काम करता है, तो इस वजह से मैं इस पर इसको रन करता हूँ। माइनस वाई कर देता हूँ या माइनस वाई के बगैर ही रन कर देता हूँ। So it will take few seconds और उसके बाद ये इसको इंस्टॉल कर देगा। मीन वाइल हम क्या करते हैं, ये देखें, ये इंस्टॉल के लिए उसने पूछा यस, मैंने वाई लिख के एंटर कर दिया या सिंपली एंटर भी करेंगे तो ये यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। क्योंकि इंटरनेट की स्पीड मेरे पास थोड़ी है because I am also live streaming this class, इस वजह से अब हम क्या करेंगे, ऊपर वाली सारी की सारी लाइब्रेरीज़ का एक स्क्रिप्ट बना लेते हैं और उसे एक ही दफ़ा हम रन कर लेंगे। नीचे वो इंस्टॉल हो गया। अब मैंने ये सारी की सारी लाइब्रेरीज यहाँ पे लिख लेनी है। फॉर एग्जांपल मैं इसे लिखता हूँ pip install. अब ऊपर वाली सारी लाइब्रेरीज के मैं नाम लिखता हूँ, pandas, numpy, matplotlib, seaborn, scipy, scikit-learn, Jupyter, openpyxl and Plotly. इन सभी को मैं कॉपी करता हूँ यहाँ से ऐसे ही। ऐसे ही कॉपी करने के बाद नीचे मैं python एम एल, जहाँ पे मैंने python एम एल के अंदर python इंस्टॉल किया है वहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ एंड then press करता हूँ एंटर। तो होपफुली ये सारी की सारी लाइब्रेरीज एक ही गो के अंदर python एम एल के अंदर इंस्टॉल हो जाएंगी। तो अगर नहीं इंस्टॉल होती प्लीज़ do it separately और आप इन सारी लाइब्रेरीज को वन बाय वन करके इंस्टॉल कर लें, ठीक है। ये नोटबुक भी आपके सामने है, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और इन लाइब्रेरीज को आप इंस्टॉल भी कर सकते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर होगी होगी बात होपफुली। ये हमारे पास इंस्टॉलेशन हो रही है। सो इंस्टॉलेशन मैं खुद इस वजह से करके बता रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लोगों को ये मसला आता है और वो इसी जगह पे फंसे रहते हैं कि इंस्टॉलेशन नहीं हुई, ठीक है। और आहिस्ता आहिस्ता ये सारी की सारी लाइब्रेरीज यहाँ पे इंस्टॉल हो रही हैं। और आप चाहें तो इसी चीज़ का एक व्हाट्सएप स्टेटस भी लगा सकते हैं कि जंपिंग इनटू प्रोग्रामिंग, शोखी मारने के लिए। और यूजुअली ये अच्छा होता है, आपको ख़ुद भी अच्छा फील होता है जब आप ऐसा काम करते हैं। अ, मैंने जब प्रोग्रामिंग स्टार्ट की थी मैं बहुत ऐसे स्टेटस लगाता था प्रोग्रामिंग के ताकि लोगों को पता चले। इवन दो ये सिर्फ इंस्टॉलेशन ही हो रही है, but on the other side it, it makes a lot of sense. क्यों? क्योंकि आप सीख रहे हैं और आप अपना टाइम लगा रहे हैं इस पर, ठीक है, राइट। यहाँ तक आपको क्लियर होगी जी बात?
होपफुली होगी होगी। अभी तक अगर आपने लाइव स्ट्रीम को लाइक नहीं किया और इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ do it, इस टाइम को गनीमत जानते हुए। और सेकेंडली मैं यहीं पे अनाउंस कर देता हूँ, जो हमारी वेबसाइट के ऊपर अगर आप जाएंगे तो हमने A B C of statistics की पूरी की पूरी बुक यहाँ पे लॉन्च की है। Codanics डॉट कॉम पे जाने के बाद A B C of statistics, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया codanics डॉट कॉम का। वहाँ पे A B C of statistics पे क्लिक करेंगे तो ये स्टैटिस्टिक्स की पूरी की पूरी बुक आपके सामने हाजिर है। और ये बुक मैंने डेडिकेट किया अपने वालिद गिरामी, जो इस दुनिया में तो नहीं रहे, लेकिन ये उनका मिशन था जो मैं आगे लेके चल रहा हूँ। पाकिस्तान में एक ऐसे एजुकेशन प्लेटफॉर्म को लेके आना जो फ्री में ऐसी तलीम दे कि लोग अच्छे से सीख के अच्छा कमा सकें और अच्छा खा सकें, ठीक है, और पाकिस्तान का नाम रोशन करें। तो यहाँ पे ये स्टैटिस्टिक्स के सारे के सारे, अ, जो लेक्चर्स हमारे हुए हैं वो सारे के सारे यहाँ पे अवेलेबल हैं। प्रोबेबिलिटी हमने पढ़नी है इसमें से, which we will be, uh, looking into details इंशाल्लाह आने वाले दिनों के अंदर, जब हम बेस थ्योरम वगैरह और नाइव बेस एल्गोरिथम को पढ़ेंगे। ऑन दी अदर साइड हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर कोर्स का लिंक भी दिया हुआ है, which you can actually have a look. यानी कि आप अगर कोर्सेज में जाएं, कोर्सेज में जाने के बाद आपके पास six months of data science and A I, six month of A I and data science mentorship program का लिंक आएगा। सारे के सारे लेक्चर फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे अवेलेबल हैं। सो जितने भी दिनों के लेक्चर हो चुके हैं वो सारे के सारे यहाँ पे अवेलेबल हैं। You can actually have a look over there. Okay जी, ये मेरे पास अभी तक इंस्टॉल हो रही है, आप लोगों के पास इंस्टॉलेशन हो चुकी होगी। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि जैसे ये चीज़ें आपके पास इंस्टॉल हो जाएं, आपने क्या करना है, ये फॉलोइंग कमांड्स को रन करके देखना है, ठीक है। For example, uh, import pandas as P D, ये वाली आपने रन करके देखनी है। और यहाँ से कर्नल साहब सच हमने सेलेक्ट करने हैं अभी जब हमारा एनवायरनमेंट बन जाएगा फिर। सो हमने ये वाली रन करनी है, import numpy as N P। ये कंफर्म करने के लिए होता है कि सब कुछ सही से इंस्टॉल हो गया। Import matplotlib as pyplot, lib as dot plt, no, pyplot as plt, import seaborn as sns, and then from sklearn dot हम कोई एग्जांपल देख लेते हैं और उसी एग्जांपल कोड को यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ये से फॉर एग्जांपल लीनियर मॉडल के ऊपर सुपरवाइज लर्निंग के अंदर ये हमारे पास एक कोड आया है, ठीक है। मैं इसी को कॉपी करता हूँ, यहीं से, यहाँ से कॉपी करता हूँ और इस कोड को हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। सो आपने ये वाला जो कोड है इसे रन करके देखना है। अगर ये सारे का सारा कोड सही तरीके से काम करे, इसका मतलब एवरीथिंग इज़ रनिंग स्मूथली, ठीक है। और जो चीज़ की ज़रूरत होगी then we will see later on. अब ये सारी चीज़ें जो हैं आपको मैं गिटहब की रेपोजिटरी के अंदर कमिट करके देने वाला हूँ। एम एल ज़ीरो टू के नाम से कमिट होगा ये, और ये सारी की सारी चीज़ें वहाँ पे सिंक हो चुकी हैं गिटहब की रेपोजिटरी के ऊपर। आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। I know it takes a lot of time for installation अगर आपके इंटरनेट की स्पीड कम हो, but I mean we have to do it ना, सो इट्स फाइन। मैं गिटहब की रेपोजिटरी का लिंक जो है वो अभी आपको देता हूँ, बल्कि डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मौजूद है। यस, डिस्क्रिप्शन के अंदर गिटहब का लिंक भी मौजूद है। सो ये कोड जितने भी होंगे सारे के सारे आपको मिल जाएंगे। सो आज का काम हमारा लास्ट जो है वो इंस्टॉलेशन पे ख़त्म होगा और इंस्टॉलेशन की प्रैक्टिस के ऊपर हमारे आज का लेक्चर जो है हम उसे फिनिश करेंगे। सो ये डिस्क्रिप्शन के अंदर जो लिंक है गिटहब का, इसको मैंने रन किया। रन करने के बाद जनाबे वाला आपको सारे के सारे कोड machine learning के अंदर यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपके पास कोड्स जो हैं वो फेच हो जाएंगे। It will take a bit of time. ये पहली नोटबुक है, आप इसको यहाँ पे क्लिक करें, अगर ये इस तरीके से चलती है that's good, वरना यहाँ से आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं और इसको अपने पास रन कर सकते हैं। बाकी के सारे कोड भी यहीं पे आपको मिलेंगे और आने वाले दिनों में भी सारे के सारे कोड जो जो हम काम करते हैं वो सब कुछ आपको यहीं पे मिलेगा। ठीक हो गया जी, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। लें जनाब, मीनवाइल हमारी इंस्टॉलेशन भी हो चुकी है। हम यहाँ से कर्नल साहब को सिलेक्ट करने की कोशिश करते हैं, select another kernel Python environment के अंदर, और ये python एम एल हमारे पास आ चुका है। हमने इसको सिलेक्ट किया, कर्नल साहब सिलेक्ट हो गए। Now we will run this and if this works fine that that means everything is smooth. Yes, अगर आपका ये टिक का निशान आ जाता है इसका मतलब है एवरीथिंग इज रनिंग फाइन। तो हमने आज देख लिया किस तरीके से हमारे पास इंस्टॉलेशन होती है। इंस्टॉल करके आपका ये environment जब बन जाए, प्लीज़ ये रन करके ये वाली कमांड आप ज़रूर देखिए। अगर आपके पास रन करती है that's great, अगर नहीं रन करती तो फिर आपने इंस्टॉलेशन को अच्छे तरीके से दोबारा से देखना है। यहाँ पे इस लेक्चर को मैं रोकता हूँ।